असलाम नेकुम वियर्स वालकम टुए नौवाल यूट्यूब चानल मैं हूँ आपकी मेजबान जलवशा साइद खौब की ताबीते के सफर में आज हमारे साथ नौवा की एक बहुती स्पेशल स्टार जरहुना खादर साइद मौजूद हैं जिन उने CSIS 2022 में नुमाया कामयाबी हासिल करते हुए पूरे पाकिस्तान में 36 और KP में 3rd position हासिल की है और पाकिस्तान administrative service में उनके allocation हुई है आईए जरहुना से उनकी कामयाबी के सफर के बारे में कुछ जानता हैं असलामेकुम जरूब आलेकुम असलाम कैसे हैं आप, मैं बिलकुल ठीक हैं आप, मैं बिलकुल ठीक हूँ अदरहुना कैसा फील हो रहा है आपको थोड़ी सी मतलब येकीन भी नहीं आरा और खुशी भी बहुँआदा हो रही है तो अभी एक हफ़ता गुजरे तो कुछ टाइम बे यकीनी में गुजरते हैं और जब यकीन आ जाते हैं तो फिर खुशी बहुत होती है लेकिन रोज रात को और सुबोड़ते हुए रिजल्ट जरूर देखती है कि आपका है कि अभी तक खुआब नहीं तक खुआब नहीं मिल गई है तरहुना आपके फामले का क्या रियाक्ति अच्छा आपका रिजल्ट आया अच्छा रिजल्ट जो ऑफिशल एफपेसी के विबसाइट से पहले रिजल्ट एक लीक हो गया था ना सोचल मीडिया पर आ और एंड मेरी एंजाइटी इतनी ज्यादा हो गई थी कि बस दुआ भी नहीं मांग सती थी रिजल्ट आया मैंने खोला और मैं कोशिश कर रही थी कि मैं एंड में जाकर अपना नाम देखूँ जो आखरी पेज़ में थे अब जैसे पहला पेज़ खोला के पी कि जो हमजा ते शाम मेरे बाच्चमेट उनके डिएरेक्ट बाद मेरा नाम था तो मेरे तो आँकों के सामने अन्देरा आ गए, मैं भागी अमी घर मे थी और कोई था निहीं मैंने अमी से का है कि मतलब रिजल्ट आया हुए लेकर मुझे लग रहे ये फेक है मेरा मतलब इतनी अची प PSEC के website पे मैं proper result ना देखू मैं कोई नहीं खोशी मनाएगा लेकिन जब फिर वहां पर भी देखा तो एक मतब यकीन नहीं आ रहा था ना तो वो खोशी और बेयकीनी की हालत थी एवन एक हफ़ता गुज़र गया अभी तक कोई हालत शुरू हो गया अब थोड़ा थोड़ा अच्छा तरहुना आपने बताया आप से भी डिसक्रिशन हो रही थी मार्शाला आप डॉक्टर भी हैं तो क्यों सुछ की अपनी मैडिकल की फीर्ड और कब ख्याल आया कि नहीं मुझे तो से बस साविस में जाना है और मुझे यह करना है अच्छा मुझे अलहमदोला ग्र देख राना था तो मेरे दिमाँ में यह चलता था कि मैं रोज 20 मरीज देख लोंगी जिए जयाद से शी हचा क ₹क्छर ले ले दूंगे ज़े कि मैं मैं वह नहीं कर पा रहीं मैं कि क्रेट कर पा मेरे दिमाग में ये था कि एक फीमिल को और स्पेशली जो हमारी सिसाइटी होती है अभी तक मतलब कंजर्विटिव सिसाइटी से मैं विलॉंग करती हूँ तो वहां पर एक फीमिल को एक अथरिटेटिव आफिस में बैठ कर मैं कहती थी कि और फीमिल्स एंकरेज होंगी और फीमिल्स एक और अउरत को सरकारी दफ्तर में आना असान हो जाएगा हमारी जगव पर अभी तक और अउरत को मतलब पुलीस स्टेशन या एसी आफिस नहीं आने की अजाज़त नहीं है तो मेरे मतलब यही वो था कि मैं एक डिफरेंस क्रेट करूँ और स्पेशली और अरतों के लिए क्रेट करूँ और कंसरवेटिव ससाइटी की अच्छा दूसरा यह था कि जब मुझे जॉब मिली मैं मर्दान में जॉब मिली और उस टाइम में लोग यही बाते कहते थे कि पहले लोग अपनी बेटियों को और डॉक्टर या टीचर बनाना चाहते थे और अब जो मतलब ऐसी साइटी में लोगों की खौईश होगी थी कि हमारी बेटी आप असिस्टेंट कमिशनर बन जाए या सरकारी दफ्टरों में आ जाए तो ए इंस्पिरेशन के खातून जो है वो भी इस आफिस में आनी चाहिए अच्छा इंस्पिरेशन मेरी बहुत शूरू से थी मेरे फादर के एक खजन आईजी रह चुके थे अजीज़ खान तो हमारी फामली में वो तकरीबन उनको रिटार हुए भी कुछ डेकर्स गुजरे है उनके बाद कोई सिवल सेविस में नहीं आया अटेंट की लेकिं नहीं आ सके तो मेरी दिमाओ में शूरू से मतलब मुझे उनकी तरह बना था लेकिन ये था किछुद पर य यकिन नहीं था कापने टामल्ठ मतलब ये मेरा वो खाम था जो मैं किसी से शेर भी नहीं कर सकती मुझे वो खुद पर यकीन नहीं था तो जब खुद पर यकीन आ गए कि मैं कर सकती हूं तो फिर मैंने तयारी करनी शूरू की और अजया पर बैठी है जगुना आपकी इबताई तालीम है जैसे आपने बताया कि आप मरदान से बिलॉंग करती है तो जो आपकी इनिशल एडुकेशन की है जी जी असर मैं मेरी इनिशल एडुकेशन मरदान से शूरू हुई फिर मैं कुछ अरसी के लिए चारसदर शिफ्ट हुई अपनी मेटरिन जो ग्राइट पेरेंट से उनके पास फिर उसके बाद मैं पिशावर गई तो तीन अलग जगों पर एडुकेशन है कुछ अपने फामिली के बारे में बताएं पेरेंट से बारे में बताएं अच्छा मेरी अभी फामिली में मेरी मदर होती है और हम चार बहन भाई है तीन कार्डियोजिस्ट इस दूसकी बेहन डबल मास्टर्स किया वह अभी और भी पढ़ रही है और फिर मैं हूँ और मेर बाद मेर भाई रिजिडेंट कार्डियॉलजिस्ट है तो यह फामिली में फाइफ यर्स की थी जब उनकी ड़ गई तो अभी हम फामिली में बस चार पा फिर लिए अंबने जब स직 और दूसरे अप्शनल्स ही और नेखने में लिए आप्शनल्स चेंगे ता हाग को इस जो गए त्यारी अची कर दी ती छे जो play जैस परquिंद इधर्ऊ कर दी तो थी कार्ण जनल स्टेडियों पश्टों में बहुत अच्छा स्कोर लिया है तब कि बागराउंड आपका माशाला से मैडिकल कर आया तो पश्टो एक लिटरेचर है जनल स्टेडियों अग डिफर्ट सब्जेक्ट है और फिर क्रिमिनलोजी भी तो इन तीनों सब्जेक्स में इतना आच् स्कोरिंग है दूसरा यह के घर में पश्टो बोलते थे तो यहां पर नुवा के टीचर कहते थे कि बेशक जो लोग घर में बोलते है तो थोड़ी सी प्रैक्टिस के बाद उनको आ जाती है दूसरा यह के मेरी अम्मी के पास एक मतलब एक डिग्री पश्टो की भी है तो औ मैं और मेरी अम्मी और सारी बहने एक ही कॉलिज से पड़ी हुए है तो उनकी पुरानी मैगजीन में मेरी अम्मी की शायरी और स्टोरी पब्लिश हुई थी तो वो मैं पढ़ने की कोशिश करती थी तो थोड़ी बहुत वहां से सीखी और फिर कुछ यहां पर आकर C.S.E.C तो इसे त्यारी करती और सीखी तो जेंडर स्टाडी जेंडर स्टाडी तो मैं एक्स्पेक्ट करी थी एक हमारा एक्जाम गर्मी में हुआ था और उस दिन मुझे बहुत नीन तारी थी तो जब मैं पेपर से लिक तो मुझे यह लग रहा था कि मेरा पेपर फेल हो जाएग मैं नहीं एक्सपेक्क करी थी कि मेरे अच्छे माग साज़ेंगे लेकिन जेंडर स्टाडी में मेरी स्ट्राटीजी यह रही है कि कुछ जो बुक्स वगरा नोट्स मिलते हैं साथ में मैं ज्यादा तर इंटरनेट पे सर्च करती थी तो मुझे यह लगता है कि मेरा जो मेरे इंटरनेशनल रओ ले ले लेते हैं लेकिन मुझे क्रिमिनाओजी इंटरेसिंग लगता था तो वो थोड़ा सा इंटरेस्ट कि वज़ज से मतब ज्यादा पढ़ा है उसके लिए उसके लिए अज़गूना अलाइक आपने अपने मेडिकल काप का बैगरांड था था ह नार्मल रूटीन से हट कर थी कुछ दिनों का गाप भी आ जाता था तो एक दो महीने ऐसे गुजरे और उसके बाद यह था कि यहां से मुझे बहुत मुझे बहुत मुटिवेशन मिली था मैं का यह अब मुझे करना ही है ऐसी है तो जब मतलब जब जबा आ जाते तो वो कोड़ा लिखने का टाइम नहीं होता था तो ज्यादे तो डिजिटल नोट्स पे भी रिलाई करती थी वापसी पे आते हुए मैं पश्टो की शायरी या कोई मतलब टापिक वो मेम्राइज कर ली थी तो मैं ज्यादे तो जो टाइम मुझे या मैं वार्ड में बैठी होती मरीजओ के बीच में जो टाइम होता था उसमें मैं बैट मारीज़ो के बीचे में उसमीन पाक ऐफ्यर और इस्लाम इंठा ये दिती थी खर गर आकर जो टाइम होता था था वो मैं फिरश होорт जैल तर उप्शनल ऑप्शनल उसको देती थी तो बस यह होता है द prayed बाँ जहा आपने राइटिंग प्रेक्टिस आपको करनी चाहिए, आपने लिखे थे, क्योंकि जो थीन घंते का पर आपने माढ़ाख nossa हेरा हमometr Sanaa कई आपने Lasta नहीत के लिपने लिखे तो राइटिंग प्रेक्टिस कीती? या कोई आउटलाइन बना लेती थी लेकिन लिखती जरूर थी कम लिखती थी लेकिन लिखती थी तो वह था कि इसे की प्रैक्टिस ने मुझे बाकी पेपर्स में हेल्प किया तो मैंने एसे अटेम्ट की थी करने चाहिए और लेकिन मुझे टाइम नी मिला तो उसकी वज़ा से मुझे नहीं हो सकता है जितना आपने लिखा या जितनी आपकी राइटिंग प्रैक्टिस से आपने इसको एवालुएटिया एसेस्मेंट कराई थी उसकी बिल्कुल एवालुएट कराई थी एवालुएशन के बगार असल में बंदा लिखता जाते है लेकिन समझ नहीं आती है मैं ठीक मेरी डिरेक् सब्सक्राइब करना चाहिए प्रेजिटेशन टेक्नीक बहुत ज़रूरी है मेरी अभी स्टूइंट से बात हो रही थी मैं उनको यही बता रही थी और इस बात के साथ बोर्ड वाले स्टूइंट ज्यादा रिलेट कर पाएंगे कि हमें मैट्रिक और FAC में यही का जाते है कि पेपर की प्रेजिटेशन अच्छी होनी चाहिए ज्यादा स्ट्रेस किया जाता था और एक्जाक्ती सेम स्ट्राटेजी सीएस पेमस की भी होती है जितना पेपर प्रेजिटेशन अच्छा होते है जो चीज़ ज्यादा अट्राक्टिव होती है वो एक्जामिनर को भी अ और दूसरा ये कि अच्छे एक लोग सारा फोकस पेपर प्रेजेशन पर कर देते कॉंटेंट पेनी करते तो इतनी मतलब ठी आर्ट में इतना जादा वो नहीं कर से टाइम नहीं ते-सकते तो यह इतना टाइम दे पेपर प्रेजंटेशन को के पेपर अच्छा लगे लेकिन सात में वह प्रिसे पीजा जाराँ आपका जाया नहीं के बैल्नेटरो सक्तिक्स जितना अच्छा स्कोर आपने लिया है उतना अच्छा स्कोर आप ले सकते हैं जबी CSS का PMS की जो भी Papers होते हैं उसमें जो सवाल आपसे पूछे जाते हैं वो नॉमली आपका इनलेसस देखा जाता है इसे भी हवाले से नॉमली आकर की जाते हैं थो कोई पूछ हो आपने इनलीटिकल श्कषिस को स्कोर Пवशी की जाते हैं तो पूछी भी Sa This Ś सकते हैं ओप्लट ने भी क्रिषल कर रहे है हूँते चैंपूल अच्छा स्कते हैं एथ च्श्टर करती है अच्छा जितनी जादा डिब्लulations को किताबें झाल जाएं हमारे टाइम पर स्वॉर्स ज्यादा है तो उसमें से हमने जो छो मतब अची सोर्से लिद to कॉलिटी सोर्सेज वह डूंड में मुश्किल पड़ती और अच्छा कॉलिटी स्वॉर्स तो को कंसर्ट करें अच्छा जिसे आप अभी मेरे दमाग में इपरी आ रहा है, आएससाय आ रहा है, उसके इलावे काफी है, उनको भी कंसल्ट करें, नुवा का एक मैगजीन आते हैं, उसके मुझे लगते हैं, अभी तो क्वेशन वाइस आते हैं, जो एक्सपेक्टिव टॉपिक्स होते हैं, उस पे आर्टिकल्स वो तो जरूर कंसल्ट करें, और दूसरा ये के इंटरनाशनल फॉरन अफेर्स, एकॉनमिस्ट उनको कंसल्ट करें, उसके इलावा मुझे लगता है, मेरी आडियो विश्वल मेमरी ज्यादा अच्छी थी ना, जो मैं सुनती हूं, जो मैं देखती हूं, मुझे याद रहती और मेरे काफी ज्यादा नोट्स यूट्यूब वीडियो से भी बनाई गुए है, तो यूट्यूब और साथ में ये सोर्स अच्छी शेयर की है, हमारे एक और नुआ स्टार्ट थे, उन्होंने भी हमारे देखने वालन साथ ये शेयर की थी, कि जो आपकी वीयूल मामरी होत अब मैंने सी एसेस के एक्जाम से कुछ दिनों पहले एक जॉन मियर शाइमर की वीडियो देखी हुई थी, उनकी बाते इन इसेल एक रेफ्शेंस है, तो मुझे आ रहे है, मैंने इंटरनाशनल रिलेशन पेपर में जगा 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 उनकी बातों को को कोट किया था, तो उसे एक अच्छा इंपाक्ट भी पड़ते है, उनको लगते है कि या मन्ने ने बहुत पड़ा है, लेकिन मुझे लगते है यूटूब के 10 मिरिट की वीडियो से 10 रेफ्रेंसी भी मिल जाते हैं, तो यूटूब पे भी अच्छे स्कॉलर्स को भी सुन सकते हैं, तो मेरे हा यूटूब भी सब चीजे देख लेते हैं, उनको चाहिए कि अच्छा कॉंटेंट जो है, वो उनको आपको एंच्छा कॉंटेंट की तियारी के हवाले से भी मापब मिल सकता है, अच्छा तरगूना आब आते हैं आपके इंटर्वियो की तरफ हमारे देखने वालों को ये जैसे मैं पहले सराली की सर बाबा खेर की बात को कोड किया था कि आज़ चल सोर्स बहुत ज्यादे मिलती है, तो वैसी एकडमी में भी चूस करना बहुत मुछिल हो रहा था, तो मैंने, मैं सबसे पहले नुवा का यहां पर जो हमारे सराली के साथ पहला सेशन होना था, मैं सर के साथ बहुत अच्छा इंटराक्शन था, मुझे नाम जानते थे लेकर अविस्की मिले नहीं थे तो नहीं पैचाते थे, तो सर स्टूडेंट्स के साथ खड़े थे, मैं पीछा ही, सर है रहान होगे, सर कह रहे थी कि यह कौन है, मैं का सर आपने मुझे पैचान है कहते ज्रगोना सर उनको यादा गया, मैं रितिन आपते ही थी हम्रों भल्य में इनका पसको पास हो जाए मुझे सां होगी था इंटरवू सबढ़ा अगा थे कि आपताई जो तो सर कि से लिगा के सिर्वे नाम आपने मुझे ख़गी तो सर के साथ और आप साहब तो सर की, वो भी बेफिक्री में हो गया या मुश्किल पेश आई मेरा इंटर्विय उस दिन होना था जिस रात को जलजल आया था बहुत ज़रा होला तो उस दिन पहले से मुझे यह टेंशन थी कि मैं रात को सौंगी कैसे कल को मेरा इंटर्विय और अविसी मतलब जिन्दगी का सबसे एहम दिन होता है तो लेकिन फिर जलजल आ गया और इट वस ब्लैसिंगी मिली है तो अब इंटर्विय भी हो जाएगा बस पहले अपनी जिन्दगी को एंजॉय करो तो उस रात मैं अच्छी तरह से सोई और फिर कल को जो मेरा इंटर्विय था मेरा असल मैं मैं पिशावर सेंटर की आखरी कैंडिडीट थी तो मैं और मतलब वो अल्ला का एक करम ऐसा हुआ कि जैसी मुझे बहुत टेंशन थी इंटर्विय से पहले मैं आदे गटे वाक करी अच्छी थी तेंशन में लेकिन कम नहीं हो थी और जैसी मैं इंटर्व्यू रूम गई मुझे अभी तक यह समय आद थी मही टेंशन काम पर चली गई थी मुझे रखते मैं और इवन सर भी कहते कि मैं मतलब वन फोस कैंडिडीट सी जो बहुत काम थे और मतलब मैं बाइने अच्छी आप मेरा देखने वालों के साथ कोई मैसेज आप शेर करना चाहें जो एस पाइलन्ट अभी त्यारी करें उनको की टिप देना चाहें अच्छा मेरा एस पाइलन्ट को यह मैसिज है कि अगर सी एस के लिए दो चीज़े रिक्वाइड होती एक ऐस एक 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 पढ़ेंगे वो बंदा थक जाता है अगले दिन चार पांद दिन तक वो नहीं पाता जब कम पढ़ेंगे रोज पढ़ेंगे तो वो एनरजी मैंटेन रहेगी दूसरी यह रहेगी कि मतलब अपने स्ट्रेंट्स और वीक्निस के बारे में बंदे को अवेर्निस होनी जब वीक्निस का पता नहीं होगा तो वो और कम नहीं होगे मेरा हमेशा से इंटर्व्यू में भी यह रहा मुझे रोज अपना एक वीक्निस पता चलता मैं रोज सर के पास आकर बैठी मेरे साथ मेरे साथ यह मस रहे है वो वीक्निस ओवर कम हो जाती उसके अगले दिन एक अच्छा इंटर्व्यू के दे तक मैंने अपनी आखरी दिन तक मैंने अपनी वीक्निस ओवर कम करनी की काफी कोशिश की और अलहम्दल्ला उसका रिजार्ट यहा है कि मैं पिशावर सेंटर में आई विस टॉपर थैंक यू सो मच थैंक यू बहुत अच्छा लेगा आप इसे बहुत कर सीखनों को मिला एंड गूड लग इन्यू फीचर इंजियर्स थैंक यू बहुत हमारे साथ मौजूद थी जर्गूना खालिस साइद जिन्होंने CSS 2022 के इमतहान को पास करते हुए पूरे पाकिस्तान में 36 पुजिशन हासिल की है पाकिस्तान में जर्गूना क